नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। corona दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या देश में corona की चौथी लहर आने वाली है? क्या corona एक बार फिर जिंदगी की रफ्तार को रोक देगा? नए साल के स्वागत के बीच देश के लगभग 12 राज्यों में नए वेरिएंट JN1 ने दस्तक दे दी है। और यदि विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO की माने तो दुनिया में corona की रफ्तार डराने वाली है। उसके मुताबिक नए केसेज में 52% का इजाफा हुआ है। इसी को देखते हुए WHO ने सलाह दी है कि अगर आप बीमार हैं तो घर में रहें, नियमों के मुताबिक वैक्सीन लें, मास्क पहनकर निकलें, अपने हाथों को साफ रखें और घर को हवादार बनाए रखें। कोविड को लेकर जारी सलाह को इसलिए भी गंभीरता से लिया जा रहा है क्योंकि भारत में एक बार फिर से corona के मरीजों की संख्या में वृद्धि हो रही है। देश में पिछले 24 घंटे में corona के 423 मामले मिले हैं और इस तरीके से एक्टिव केसेज की संख्या लगभग 3000 हो गई है। इनमें से 266 नए मामले अकेले केरल में दर्ज किए गए हैं, जबकि दूसरे नंबर पर कर्नाटक है जहां 70 नए मामले मिले हैं। पिछले 24 घंटे में दिल्ली में भी 5 केस मिले हैं। कम से कम 12 राज्यों में नए वेरिएंट JN1 ने दस्तक दे दी है। जानकारों की माने तो corona के इस नए वेरिएंट से घबराने की जरूरत नहीं है, बस सावधानी बरतनी होगी और यदि 10 लक्षण दिखे तो तुरंत सावधान हो जाएं और जांच जरूर कराएं। बार बार तेज बुखार आना, लगातार खांसी आना, जल्दी थकान, नाक बंद होना, नाक का बहना, गले में दर्द या खराश, उल्टी दस्त, माइग्रेन जैसा सिरदर्द, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याएं, सांस लेने में कठिनाई। उत्तर प्रदेश में corona के मामलों पर सरकार लगातार नजर लगाए हुए है। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने कहा है कि किसी भी तरह की स्थिति से निपटने की तैयारी पूरी है। यूपी के अस्पतालों में corona को लेकर एहतियातन मॉक ड्रिल किए जा रहे हैं। अस्पतालों में OPD में जांच बढ़ाने के निर्देश जारी किए गए हैं। पिछले वेरिएंट की तरह ही corona के JN1 variant की भी जांच RT-PCR के जरिए हो रही है। आपको बता दें कि JN1 Omicron का ही जो है नया स्वरूप है, अलग स्वरूप है और अभी तक 22 केसेज मिलने की पुष्टि हो चुकी है। ये बहुत तेजी से फैलता है लेकिन उतना घातक नहीं बताया जा रहा है। और जो इसकी जांच पड़ताल और रिसर्च हुआ है उसमें ये बात आई है कि जो corona की वैक्सीन है वो इस पर भी कारगर है। आपको बस एहतियात बरतना है, मसलन भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचना है, मास्क पहनना है और वह बार बार हाथ धोना है आपको। और यदि बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो तो फिर भीड़ भाड़ वाली जगह पे आप जाइए मत, घर में रहिए। घर में जो कमरा हो वो रोशनीदार हो, उसमें खिड़की हो ताकि हवा पास हो सके। इस तरीके की व्यवस्था होनी चाहिए। रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.